नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ jaiswal sir, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार jaiswal coaching center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। मैं आपके साथ jaiswal sir बात करेंगे reet paryavaran level 1st की बात करेंगे, क्लास नंबर 3 बाई जायसवाल है। आज की जो चैप्टर रहेगा व्यवसाय बिजनेस का चैप्टर रहेगा और आपके सिलेबस में जो तीसरे चैप्टर है, तीसरी क्लास में हम कंप्लीट करेंगे। इस चैप्टर पे लगभग 70 प्लस क्वेश्चन करने जा रहे हैं। जी हाँ, पूरा चैप्टर कवर करेंगे। अपने परिवेश के व्यवसाय, कपड़े सिलने वाले, ठीक है, इससे संबंधित आपका रहेगा, एवं बागवानी से संबंधित, कृषि से संबंधित, पशुपालन से संबंधित चैप्टर रहेगा, एंड सब्जी वाला, लघु उद्योग, ठीक है, राज्य के प्रमुख जो उद्योग, उद्योग हैं आपके राजस्थान के, ठीक है, ये सारी चीज़ों पर आज हम इस क्लास में बात करने वाले हैं। ये पूरे टॉप 70, ठीक है, प्लस, प्लस जो है क्वेश्चन करेंगे। जी हाँ, 70 जो है प्रश्न है प्लस यहाँ पे क्वेश्चन करेंगे। सभी फीडबैक कीजिएगा और इसकी पिछली क्लासेज यहाँ पे आई बटन पर लिंक दे दी गई है, पिछली क्लासेज भी आप लोग आसानी से देख सकते हैं। प्रत्येक क्लास यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट है क्योंकि आप सभी परिचित हैं, राष्ट्रहित में टीटी फैमिली है, शिक्षकों का परिवार है। साथ ही साथ फ्री में नोट्स पीडीएफ फाइल प्राप्त करना चाहते हैं, आज ही टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, दे दिया गया है। चलिए क्लास, क्लास को कंटिन्यू करते हैं। पहला प्रश्न जो है आप लोगों के स्क्रीन पर दिया गया है। प्रश्न क्या पूछा जा रहा है सभी लोग बताइएगा ध्यानपूर्वक अच्छे तरीके से कि प्रश्न, अ, क्या पूछा जा रहा है यहाँ पे। जी हाँ, सभी कमेंट करके बात बताइएगा। प्रश्न दिया गया है कि इनमें से कौन सा व्यवसाय की श्रेणी में आता है, किसान, सब्जी वाला, दूध वाला या ये सभी। अब आपको कमेंट करके बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। पहला ही प्रश्न जो है दमदार प्रश्न पूछा गया है, देखने में सरल है लेकिन सोचने में कठिन लग जाता है। तो राइट ऑप्शन सभी जानते हैं, किसान भी आता है, सब्जी वाला भी, दूध वाला भी, ये सभी आ जाएगा, यानी कि डी ऑप्शन यहाँ पे जो दिया गया है वह सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि वर्तमान फैशन में कौन सा पजामा सर्वाधिक प्रचलित में है? सादा घेर वाला पजामा, अलीगढ़ी पजामा, चूड़ीदार पजामा या पैंटो पैंट नुमा पैजामा जो आता है। तो वर्तमान समय में कौन सा पैजामा जो है सर्वाधिक प्रचलित में है? तो जब आप सिलेबस पढ़ेंगे तो ऑलरेडी पता चलेगा, वह है अलीगढ़ी का पैजामा। किसकी बात करेंगे? अलीगढ़ी के पैजामे की बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो दिया गया वह हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस मुलायम कपड़े का प्रयोग पिलो कवर बनाने के लिए किया जाता है? पोपलीन, केसमेट, फलानेन या उपरोक्त सभी। देखिए, कपड़े का प्रयोग जो है, मुलायम कपड़े का प्रयोग पिलो कवर बनाने के लिए जो किया जाता है वह कौन सा कपड़ा होता है? वह होता है आपका पोपलिन भी हो सकता है, केसमेट भी होता है और फलालेन भी होता है। अर्थात जो ये सभी वाला दिया गया हमारा वह ऑप्शन जो है सही हो जाएगा।
चौथा प्रश्न है साथियों, बागवानी का समन्वित विकास करने हेतु राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? वर्ष तिरसठ, बासठ, चौंसठ एंड पैंसठ की बात करेंगे। तो बागवानी का समन्वित विकास करने हेतु राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड की जो स्थापना की गई थी वह आपके उन्नीस सौ चौंसठ में की गई थी। कब की गई थी? उन्नीस सौ चौंसठ में की गई थी। सी वाला ऑप्शन यहाँ पे आप लोगों का सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कहाँ राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड का मुख्यालय है? जी हाँ, गुरुग्राम, करनाल, जोधपुर, भरतपुर। आप सभी परिचित हैं, राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड के मुख्यालय की बात कर रहे हैं तो वह साथियों गुरुग्राम में। पहला ऑप्शन यहाँ पे सही कर लीजिएगा। अगला है, राष्ट्रीय बागवानी मिशन कब प्रारंभ हुआ? जी हाँ, जो आपका राष्ट्रीय बागवानी मिशन है यह प्रारंभ कब हुआ था? मई 2005, मई 2004, सितंबर 2006, सितंबर 2007। ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? राष्ट्रीय बागवानी मिशन का प्रारंभ कब किया गया है? तो 2005 में किया गया था। और 2005 में कब किया था? मई 2005 में किया गया था। ठीक है, तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला, फल उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान का सबसे प्रमुख जिला कौन सा है? जी हाँ, फल के उत्पादन के दृष्टि से देखा जाए तो राजस्थान का जो सबसे प्रमुख जिला कहलाता है वह कौन सा आएगा? वह आता है श्री गंगानगर जो जिला है। ठीक है, फल उत्पादन की अगर बात करें। राजस्थान के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या है? खनन है, बेकरी है, मुर्गी पालन है या कृषि है? तो राजस्थान के लोगों का जो मुख्य व्यवसाय कहलाता है सभी जानते हैं। हम किसकी बात करेंगे सभी लोग बताइएगा। हम कृषि की बात करेंगे, डी ऑप्शन की बात करेंगे। अगला, निम्न में से कौन सी कृषि फसल भूमि सुरक्षा फसल के रूप में लगाई जाती है? जी हाँ, ऐसी कृषि का नाम बताइए मेरे प्यारे प्यारे भाइयों की प्यारी प्यारी बहनें, शिक्षक बंधु। सुरक्षा, जी हाँ, कृषि फ-, कृषि फसल भूमि सुरक्षा फसल के रूप में जो लगाई जाती है, मूंग, बाजरा, मक्का, ज्वार। तो राइट ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा आप लोगों का? हो जाएगा वह है मूंग। ठीक है, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। सारे नोट्स पीडीएफ फाइल आपको ऑलरेडी मिल जाएंगे। Telegram link, Telegram channel join कीजिए, ग्रुप को लिंक दे दी गई है, या सर्च करें jaiswal coaching center अपने टीटी फैमिली को। साथियों, बाजरे का उत्पादन किस प्रकार की मिट्टी में सर्वाधिक किया जाता है? बलुई में, चिकनी में, लोमी में या जलोढ़ में किया जाता है? तो बाजरे का उत्पादन किस प्रकार की मिट्टी में सर्वाधिक किया जाता है? आप सभी परिचित होंगे, वो होती बलुई मिट्टी। पहला ऑप्शन यहाँ पे सही कर लेना है। देश में राज्य का किस फसल की खेती में प्रथम स्थान है? जी हाँ, देश में अगर राजस्थान राज्य की अगर बात करें तो खेती में जो प्रथम स्थान आता है वह आता है रेप सीड का। सी ऑप्शन सही हो जाएगा।
इनमें से किसमें उद्यान जो है कृषि का अध्ययन किया जाता है? बॉटनी में, हॉर्टिकल्चर में, जियोलॉजी में या एनाटॉमी। ऐसे उद्यान कृषि का नाम बताइए जो, ऐसा उद्यान का नाम बताइए जिसमें कृषि का अध्ययन किया जाता हो। आप सभी परिचित हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षक बंधु हैं, ज्ञानी सर्वव्याख्याता हैं। बात करेंगे हॉर्टिकल्चर की। क्या हो जाएगा यहाँ पे? हॉर्टिकल्चर उद्यान जो है कृषि का अध्ययन किया जाता है, आपका हॉर्टिकल्चर के बात करेंगे। पीसी कल्चर क्या है साथियों? मधुमक्खी पालन है, मछली पालन है, मुर्गी पालन है। तो पीसी कल्चर नाम से कैसे लग रहा है जैसे पिसा हुआ हो, पिसा हुआ कल्चर, पीसी कल्चर अर्थात हम किसकी बात करेंगे? मछली पालन। क्या मैं सही कर रहा हूँ? सभी लोग बताइए। पीसी कल्चर क्या कहलाता है? सभी लोग बताइएगा। मुर्गी पालन, मधुमक्खी पालन, मछली पालन। तो मछली पालन को ही हम पीसी कल्चर कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? देखिए, एपीकल्चर कहलाता है शहद उत्पादन, विटीकल्चर कहलाता है अंगूर उत्पादन, और फ्लोरोकल्चर कहलाता है फूलों का उत्पादन, और ओलरीकल्चर कहलाता है समुद्री जीवों का उत्पादन। डी ऑप्शन आपका सुमेलित नहीं है। ठीक है, ओरिकल्चर जो कहलाता है वह सब्जियों के उत्पादन का भंडारण, जी हाँ, शाकी विज्ञान, ओलेरीकल्चर की बात करेंगे। ठीक है, इसमें सब्जियों का उत्पादन, भंडारण, प्रसंस्करण और विपणन से संबंधित विज्ञान कहलाता है जो आपका ओलेरीकल्चर है। इस फसल की स्थापना भी शामिल है इसमें, जिसमें खेती का चयन, बीज का तैयार करना, बीज और प्रत्यारोपण द्वारा सब्जी फसलों का स्थापना भी शामिल है। तो ओरी ओलेरीकल्चर का संबंध किससे होता है? सब्जियों के उत्पादन की बात करेंगे। और आपका प्रश्न होगा समुद्री जीवों का उत्पादन किससे संबंधित है? तो समुद्री जीवों का उत्पादन को हम मेरीकल्चर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? समुद्री जीवों के उत्पादन को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं? मेरीकल्चर। ठीक है, आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। भील जनजाति के लोग पहाड़ी ढालों के वनों को जलाकर उस पर जो कृषि करते हैं उस तकनीक को क्या कहा जाता है? तो उस तकनीक को साथियों सभी लोग जानते हैं, चिमाता। क्या कहा जाता है? चिमाता कहा जाता है। कृषि के साथ साथ पशुपालन व्यवसाय की व्यवस्था क्या कहलाती है? तो कृषि के साथ साथ जो पशुपालन की व्यवस्था होती है उसे ही व्यापारिक कृषि बोला जाता है। अगला है, निम्न में से किस पालतू पशु की संख्या राज्य में सर्वाधिक है? जी हाँ, ऐसा नाम है जिस पालतू पशु, ये भी ध्यान देना, कैसा पशु होना चाहिए? पालतू पशु होना चाहिए। और राजस्थान राज्य में सर्वाधिक है तो पालतू पशु की बात करेंगे, बकरी की बात करेंगे। ठीक है, अगला प्रश्न यहाँ पे दिया गया इंटरेस्टेड प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। इस प्रश्न को हम वीवीआईपी कैटेगरी पर रखेंगे कि भारत में सर्वाधिक ऊँटों की संख्या किस राज्य में है? देखिए सभी परिचित होंगे, राजस्थान राज्य की ही हम बात करेंगे क्योंकि ऊँटों की बात करते हैं, रेगिस्तान का जहाज का जिक्र होता है। ठीक है, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की।
राजस्थान में सबसे अधिक ऊँटों की संख्या किस जिले में है? जी हाँ, अगर जिला पूछा जाता है, ऊँटों की संख्या तो है, रेगिस्तान का रहा जहाज है, लेकिन अगर ये पूछा जाए कि राजस्थान में सबसे अधिक ऊँटों की संख्या जो है किस जिले पर है, तो आपका जवाब होना चाहिए बाड़मेर। सी वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, राजस्थान में सर्वाधिक ऊँटों वाला जिला बाड़मेर है। अगला प्रश्न पूछा जाए कि राजस्थान में कम से कम ऊँटों वाला जिला बताइए जिस जिले में सबसे कम ऊँट हों, वह है प्रतापगढ़। ठीक है, तो कम और दोनों अधिक दोनों को पता कर लेना है, क्योंकि दोनों पूछे जा सकते हैं, दोनों संभावित प्रश्न हैं, आपके सिलेबस में अकॉर्डिंग प्रश्न है और reet exam में आया हुआ प्रश्न। निम्नलिखित में से किस जानवर को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है? सभी परिचित होंगे, ऊंट की बात करेंगे, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि किस पंचवर्षीय योजना के अंत में राष्ट्रीय पशु जैविकी उत्पाद गुणवत्ता नियंत्रण केंद्र की स्थापना की गई? सातवीं, आठवीं, नौवीं या दसवीं की बात करेंगे तो किस पंचवर्षीय योजना के तहत जो है या किस पंचवर्षीय योजना के अंत में राष्ट्रीय पशु जैविकी उत्पाद गुणवत्ता नियंत्रण केंद्र की जो स्थापना हुई थी वह हुई थी नौवीं पंचवर्षीय योजना के तहत या नौवीं पंचवर्षीय योजना के अंत में। ठीक है, सी वाला ऑप्शन सही कर लेना है। अगला, राष्ट्रीय पशु जैविकी उत्पाद गुणवत्ता नियंत्रण केंद्र कहाँ पर स्थित है? सभी बताइएगा। जी हाँ, राष्ट्रीय पशु जैविकी उत्पाद गुणवत्ता नियंत्रण केंद्र जो आपके स्थित है कहाँ पर है? भरतपुर, लखनऊ, बागपत, अलवर, चार ऑप्शंस आपके स्क्रीन पर दिए गए हैं। तो जो हमारा राइट ऑप्शन कहलाता है वह कहलाया जाएगा लखनऊ की बागपत की बात करेंगे। तो राष्ट्रीय पशु की बात करेंगे तो राष्ट्रीय पशु जैविकी उत्पाद गुणवत्ता नियंत्रण केंद्र जो स्थापित है वह आपके बागपत पर है। ठीक है, बी ऑप्शन के यहाँ पे सही कर लेना। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। नॉर्मन बोरलाग ने कहा है कहाँ पर हरित क्रांति की शुरुआत की थी? ब्राजील पर, मैक्सिको पर, अर्जेंटीना पर, चिली पर। देखिए हरित क्रांति का जिक्र आता है तो नॉर्मन बोरलाग का नाम आ ही जाता है। जी हाँ, हरित क्रांति की शुरुआत इन्होंने कहाँ से की थी, किस देश से की थी? तो आप सभी परिचित हैं मैक्सिको। जी हाँ साथियों, नॉर्मन बोरलाग ने मैक्सिको में जो है हरित क्रांति की शुरुआत की थी। ठीक है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। तो भारत में हरित क्रांति के जो जनक कहलाते हैं वह एम एस स्वामीनाथन की बात करेंगे। ठीक है, सी वाला ऑप्शन जो सेकंड ऑप्शन दिया गया है, ठीक है, एम एस स्वामीनाथन, वह हमारा सही वाला हो जाएगा। इनमें से कौन सा जो है मछली उत्पादन से संबंधित है? सभी प्रचलित प्रचलित हैं या जानते हैं आप लोग। नीली क्रांति का जिक्र आता है, मछली उत्पादन की बात कर रहे हैं। ठीक है, पीली क्रांति किससे संबंधित? चलिए सभी लोग बताइए।
खाद्य तिलहन उत्पादन की बात करेंगे तो पीली उत्पादन आता है, ठीक है। भूरी क्रांति किससे संबंधित सभी लोग बताइए। श्वेत क्रांति सभी परिचित है दुग्ध उत्पादन से, लेकिन भूरी क्रांति जो संबंधित कहलाती है वह हमारे उर्वरक उत्पादन। किसकी बात करेंगे? उर्वरक उत्पादन का जो है संबंध भूरी क्रांति से है और पीली क्रांति का संबंध तिलहन उत्पादन से हो जाता है। अगला प्रश्न है, किस स्थल पर पशु रोग अनुसंधान एवं रोग निदान केंद्र है? सभी लोग बताइए। तो किस स्थल पर पशु रोग अनुसंधान एवं रोग निदान जो केंद्र है साथियों, वह आपके इज्जत नगर। जी हाँ, इज्जत बनाए रखना है तो रोग निदान बहुत ही ज़रूरी है। जी हाँ, इज्जत नगर स्थल पर पशु रोग अनुसंधान एवं रोग निदान केंद्र स्थित है। बात करेंगे बी ऑप्शन की। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी सब्जी जमीन के अंदर नहीं होती है? सभी जानते हैं आलू, अरबी, शकरकंद, ये तीनों जमीन के अंदर होते हैं। लेकिन आपका जो टोमेटो है, टोमेटो क्या ऊपर होता है, तो ज़मीन के अंदर नहीं होता है। अर्थात एक टू क्वेश्चन डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला, कुटीर एवं लघु उद्योगों की एक समस्या नहीं है। जी हाँ, सभी कमेंट करके बताइए, कुटीर एवं लघु उद्योगों की एक समस्या नहीं है। क्या समस्या नहीं है? देखिए, आप भली भांति जानते हैं कुटीर एवं लघु उद्योगों की जो समस्या है, ऊर्जा की कमी समस्या है, आधुनिक प्रौद्योगिकी की जानकारी या अभाव होना, उत्पादित वस्तुओं की गुणवत्ता। लेकिन असीमित बाजार, इसका कोई संबंध आपके कुटीर एवं लघु उद्योगों की एक समस्या नहीं। असीमित बाजार कोई समस्या नहीं होती, समस्या होती ऊर्जा की कमी होना, आधुनिक प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी की जानकारी या अभाव होना, उत्पादित वस्तुओं की गुणवत्ता की बात करेंगे। राजस्थान में निम्न में से किस स्थान पर शक्कर बनाने का कारखाना नहीं है? जी हाँ, राजस्थान की बात करेंगे, शक्कर कारखाने की बात करते हैं। सभी परिचित हैं, केशव राय पाटन, उदयपुर, भूपाल नगर, भूपाल सागर, इन तीनों पर जो है शक्कर बनाने का कारखाना है। लेकिन आपके निम्बाहेड़ा, निम्बाहेड़ा पर आपके शक्कर बनाने का कारखाना नहीं है। इसलिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस यहाँ पे बी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। किसी भी प्रश्न पर डाउट है, प्रत्येक भाई बहन शिक्षक बंधु कमेंट कीजिए। आपका एक एक कमेंट फीडबैक सर्वोपरि है, सम्मान है। jaiswal sir आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं। जी हाँ, अगला प्रश्न है, राजस्थान में मंगलम सीमेंट उद्योग स्थित है, कहाँ पर स्थित है? चित्तौड़गढ़ में, मोड़क कोटा में, उदयपुर में या लखेरी अर्थात बूंदी की बात करेंगे। तो राजस्थान में मंगलम सीमेंट उद्योग कहाँ पर स्थित है साथियों? आप सभी परिचित हैं, मोडक कोटा पर स्थित है। बी ऑप्शन को सही कर लीजिएगा।
अगला, राजस्थान का सबसे प्राचीन उद्योग कौन सा है? चीनी, सीमेंट, सूती वस्त्र, वनस्पति। तो राजस्थान राज्य का सबसे जो प्राचीन उद्योग कहलाता है वह कौन सा कहलाता है? वह है सूती वस्त्र उद्योग। सी ऑप्शन को यहाँ पे सही कर लीजिएगा। अगला है, एशिया के सबसे बड़ी ऊन मंडी कहाँ पर स्थित? जी हाँ, एशिया के सबसे बड़ी ऊन मंडी आपके राजस्थान पर है और राजस्थान के कहाँ पर स्थित है वह आपका कहलाता है बीकानेर। बी ऑप्शन को सही कर लेना है। राज्य के किस स्थान पर तेल के विस्तृत भंडार मिले हैं? जी हाँ, राज्य के राजस्थान राज्य पर तेल के विस्तृत भंडार आपके बाड़मेर पर मिले हैं, जयपुर पर, चित्तौड़गढ़ पर या डूंगरपुर पर मिले हैं। तो किस स्थान पर तेल के विस्तृत भंडार मिले हैं आपके राजस्थान राज्य पर? तो वह है साथियों आपका बाड़मेर। बी ऑप्शन को, पहला ऑप्शन जो बाड़ बाड़मेर दिया गया है वह सही कर लेना है। Honda motorcycles and scooters limited राज्य में स्थित है, किसमें है? जी हाँ, होंडा मोटरसाइकिल्स एंड स्कूटर्स जो लिमिटेड कंपनी है वह राज्य में कहाँ पर स्थित है? सभी कमेंट कीजिएगा। तो वह आपके अलवर जिले पर स्थित है। पहला ऑप्शन सही कर लीजिएगा। राज्य के वे दो शहर जो दिया सलाई अर्थात माचिस उद्योग हेतु प्रसिद्ध है, अजमेर एवं गंगानगर, अलवर एवं जोधपुर, अजमेर एवं अलवर, अलवर एवं भरतपुर। तो राज्य के वे दो शहर जो दिया सलाई अर्थात माचिस उद्योग के लिए प्रसिद्ध हैं वह आपके शहर कौन-कौन से हैं? सभी लोग बताइए। वह है अजमेर एवं अलवर की बात करेंगे। आ से अजमेर, आ से अलवर। सी ऑप्शन को सही कर लेना है। अगला है पोद्दार सूती वस्त्र मिल राज मिल जो है किस राज्य के किस शहर में स्थित है? जी हाँ, हम किसकी बात कर रहे हैं? आपके पोद्दार सूती वस्त्र मिल की बात करेंगे। जी हाँ, पोद्दार सूती वस्त्र जो मिल है राज्य के किस शहर पर स्थित है? वह शहर आपका और कोई नहीं, जयपुर शहर है। सी ऑप्शन को सही कर लेना है। अगला है वेजिटेबल्स आइलैंड की इकाई राजस्थान वनस्पति प्रोडक्ट स्थित है, जयपुर, भीलवाड़ा, धौलपुर, चित्तौड़गढ़। साथियों वेजिटेबल्स आइलैंड की इकाई जो कि राजस्थान वनस्पति प्रोडक्ट जो स्थित है साथियों, ये कहाँ पर स्थित है? आपके भीलवाड़ा पर स्थित है। बी ऑप्शन को सही कर लेना। बेफिक्र कमेंट कीजिए। जी हाँ, एक एक कमेंट फीडबैक सर्वोपरि है, शर्मान है, आपके स्कोर को बेहतर करता जाता है, आपके स्कोर को 140 प्लस पक्का करता जाता है। जी हाँ, सभी कमेंट कीजिएगा। राजस्थान में रत्नों की कटाई तथा पॉलिशिंग कहाँ की जाती है? जी हाँ, रत्नों की कटाई जो है या पॉलिशिंग कहाँ पर की जाती है? आप सभी परिचित हैं, जयपुर में ही की जाती है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। इनमें से राजस्थान का कौन सा शहर है जो सीमेंट उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? जी हाँ, जोधपुर, जयपुर, नागौर या चित्तौड़गढ़। तो राजस्थान का ऐसा शहर जो सीमेंट उत्पादन के लिए प्रसिद्ध हो वह शहर और कोई नहीं, आपका चित्तौड़गढ़। जी हाँ, डी ऑप्शन को सही कर लेना है। जब भी शहर सीमेंट की बात करते हैं, चित्तौड़गढ़ का नाम सर्वोपरि आ जाता है। राजस्थान में सरसों तेल उद्योग का प्रमुख केंद्र कहाँ है? अलवर, जयपुर, भरतपुर, अजमेर की बात करें तो राजस्थान में सरसों तेल उद्योग का प्रमुख केंद्र जो स्थित है वह कहाँ पर स्थित है? सभी जानते हैं हम किसकी बात करेंगे, भरतपुर। जी हाँ, लगभग फोर्टी प्रश्न कंप्लीट करेंगे और थर्टी प्रश्न यहाँ पे और प्रश्न करेंगे और इस जो कंसेप्ट है आपका, ठीक है, इस कंसेप्ट को कंप्लीट करेंगे। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। साथियों, हस्तशिल्प उद्योग किस उद्योग वर्ग के अंतर्गत आता है? वृहद, लघु, कुटीर या अति लघु के अंतर्गत आता है। देखिए, हस्तशिल्प जो उद्योग होता है वह किसके अंतर्गत आता है? तो वह आपके कुटीर उद्योग के अंतर्गत आ जाता है। सी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही कर लेना है। राजस्थान राज्य की प्रथम चीनी मिल कौन सी है? सभी लोग बताइए, राजस्थान राज्य की प्रथम जो चीनी मिल है वह कौन सी है? वह गंगा, गंगानगर शुगर मिल की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? राजस्थान की प्रथम चीनी मिल जो है वह आपका है गंगानगर शुगर मिल। ठीक है, डी ऑप्शन कहाँ पे सही कर लेना है। अगला प्रश्न दिया गया है, उदयपुर तथा भीलवाड़ा जिले में मिलने वाले जो खनिज हैं कौन से हैं? जस्ता है, सीसा है, चांदी है, तांबा है। जस्ता, जिप्सम, गॉर्नेट एवं सोना है। सीसा, चांदी, टंगस्टन एवं तांबा है। चांदी, रॉक फास्फेट, टंगस्टन एवं जिप्सम है। देखिए, उदयपुर तथा भीलवाड़ा जिले में जो मिलने वाले खनिज हैं वह आपके कौन से हैं? जस्ता, सीसा, चांदी एवं तांबा। पहला वाला जो ऑप्शन दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, राजस्थान के किस जिले में पेट्रोलियम निकाला जाता है? बारां जिले में, भरतपुर में, जोधपुर में, बाड़मेर में। आप सभी परिचित हैं, ज्ञानी सर्वविख्याता हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं। जायसवाल सर आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं। जी हाँ, सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। साथियों, आप सभी परिचित हैं कि अगर आपके टीटी एग्जाम को फतेह करना है, टारगेट 140 प्लस यहाँ पे है आउट ऑफ 150 में से प्रत्येक क्लास के सेशन का प्रत्येक क्वेश्चन का फीडबैक इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, राजस्थान के किस जिले में पेट्रोलियम निकाला जाता है? सभी परिचित हैं। किस जिले की बात करेंगे? बाड़मेर जिले की बात करेंगे। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। राजस्थान के किस स्थान पर खेल कूद के सामान का निर्माण होता है? जी हाँ, खेल कूद जो स्पोर्ट का सामान है वह निर्माण होता है श्री गंगानगर, उदयपुर, कोटा या हनुमानगढ़ में होता है। तो राजस्थान राज्य पर जो खेल कूद का सामान है वह राजस्थान राज्य के किस शहर पर निर्माण होता है? आप सभी परिचित हैं शायद। हम बात करेंगे हनुमानगढ़। देखिए, हनुमान बजरंगबली गदा एक ताकत से या एनर्जी से संबंधित है और खेल कूद स्पोर्ट एनर्जी से ही संबंधित होता है। ठीक है, तो इनके नाम पर ही हमारा आंसर छपा हुआ है, आंसर टिका हुआ है।
राजस्थान के किस जिले में कंबल प्रसिद्ध है? जी हाँ, जैसलमेर, जयपुर, कोटा, उदयपुर। इन चारों में से एक ऐसा शहर है राजस्थान का जिसमें कंबल प्रसिद्ध है। ठंडी में कंबल ओढ़ा जाता है ना, वही कंबल। तो दोस्तों वह आपका जैसलमेर है। जी हाँ, जैसलमेर में कंबल बहुत ही प्रसिद्ध है। इसकी कहानी थोड़ा लंबी है, किसी क्लास में चर्चा करेंगे। अगर आपको पता है ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, मुझसे ज़्यादा आप लोग इसका डिफिनेशन कर सकते हैं इस कहानी की। राजस्थान स्टेट केमिकल वर्क्स कहाँ पर स्थित है? जी हाँ, राजस्थान स्टेट केमिकल वर्क्स की बात कर रहे हैं तो यह कहाँ पर स्थित है सभी लोग बताइएगा। तो हम बात करेंगे डीडवाना, पहला ऑप्शन सही कर लेना है। राजस्थान की वस्त्र नगरी का क्या नाम है? अजमेर, उदयपुर, सीकर, भीलवाड़ा। जी हाँ, राजस्थान की वस्त्रों की नगरी है और वस्त्र नगरी से जो प्रसिद्ध आपका, ठीक है, शहर है वह आपका भीलवाड़ा है। जी हाँ, वस्त्र नगरी भीलवाड़ा। अगला है, काले पत्थर की मूर्तियों के निर्माण के लिए प्रसिद्ध स्थल कौन सा है? जी हाँ, काले पत्थर की मूर्ति की बात करेंगे, काले पत्थर की मूर्तियों के निर्माण की बात करेंगे और इनके लिए जो प्रसिद्ध स्थल स्थान की बात करेंगे वह और कोई नहीं आपका तलवाड़ा है। जी हाँ, काले का से काला, ता से ताला, ठीक है, आपने शायद ताले को काले के रूप में नहीं देखा होगा। तो काले पत्थर की मूर्तियों के निर्माण के लिए प्रसिद्ध स्थल तलवाड़ा हो जाएगा, का से काला, ता से तलवाड़ा। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न। राजस्थान में तारकासी हस्तकला का केंद्र नाथ द्वारा किस जिले में स्थित है? जैसलमेर, बीकानेर, बाड़मेर या राजसमंद की बात करेंगे। देखिए तारकसी हस्तकला केंद्र की बात करेंगे तो किस जिले में स्थित है यह, सभी कमेंट कीजिएगा। राजसमंद की बात करेंगे, डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। लगभग 20 से 22 प्रश्न और बचे हुए हैं, कंप्लीट करते हैं इस क्लास को पूरी तरह से कंप्लीट करते हैं। बहुत ही कम समय में ज़्यादा प्रश्नों को, ज़्यादा सिलेबस कवर करने की कोशिश करते हैं। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। राजस्थान की मथैरण कला किस जिले के प्रमुख हस्तकला की मानी जाती है? बीकानेर, जोधपुर, किशनगढ़, जयपुर। तो राजस्थान की जो मथैरण कला है यह किस जिले की प्रमुख हस्तकला मानी जाती है? ठीक है, तो आप जानते हैं बीकानेर। जी हाँ, बीकानेर की बात करेंगे, मथैरण कला की बात करेंगे। लकड़ी के पेटेंट फर्नीचर का नाम किस जिले में सर्वाधिक प्रचलित है? जी हाँ, लकड़ी के जो पेंटेड फर्नीचर, पेंटेड मतलब कलर हुआ, जो पेंटेड होते हैं, पेंटेड फर्नीचर जो लकड़ी के या पेंटेड फर्नीचर के नाम से जिला वह सर्वाधिक प्रसिद्ध है, वह जिला आपका कौन सा है आपको कमेंट करके बताना है। वह जिला और कोई नहीं, किशनगढ़। जी हाँ, जब लकड़ी के पेंटेड फर्नीचर की बात की जाती है किशनगढ़ का नाम सर्वोपरि आ जाता है। गढ़ मतलब गढ़ा हुआ, लकड़ी के गढ़े हुए फर्नीचर पेंटेड की बात करेंगे।
चांदी के तारों पर सोने को चढ़ाकर डिजाइन बनाने की कला जरदोजी का प्रमुख केंद्र कहाँ पर है? जी हाँ, चांदी के तारों पर सोने को चढ़ाकर एक डिजाइन बनाने की कला जिसे जरदोजी है, उसका प्रमुख केंद्र जो कहलाता है कौन सा शहर है? देखिए, लकड़ी के पेंट के डिजाइन की बात करते हैं, किशनगढ़ का जिक्र होता है, लेकिन चांदी के तारों पर सोने को चढ़ाकर चढ़ाकर डिजाइन बनाने की कला जरदोजी का जो प्रमुख केंद्र कहलाता है, सभी कमेंट कीजिए, वह जयपुर कहलाता है। ठीक है, आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। इनमें से किस कारण से उपभोक्ता संरक्षण की आवश्यक पड़ती है? कालाबाजारी से, जमाखोरी से, बिना मानक की वस्तुओं से या ये सभी से? देखिए, उपभोक्ता संरक्षण की आवश्यकता क्यों पड़ती है, क्या आपने सोचा है ऐसा? आप शिक्षक बंधु हैं, मान लीजिए जब आपकी नियुक्त होगी, अध्यापक अध्यापिका बनेंगे और आपका ही बच्चा क्लास का ये पूछ लेता है आपसे कि सर ये बताइए, ठीक है, कि उपभोक्ता संरक्षण की आवश्यकता क्यों पड़ती है, तब आपका जवाब होना चाहिए कालाबाजारी को रोकने के लिए, जमाखोरी को रोकने के लिए, बिना मानक की वस्तुओं को बेचने से रोकने के लिए, ये सभी के ये सभी के लिए उपभोक्ता संरक्षण की आवश्यकता पड़ती है। भारत में उपभोक्ता संरक्षण क्षेत्र में राजस्थान का स्थान किसमें आता है? प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ। तो भारत में उपभोक्ता संरक्षण क्षेत्र में देखा जाए राजस्थान राज्य का जो स्थान यहाँ पे मिला हुआ है तो वह आपका प्रथम आता है। ठीक है, पहला ऑप्शन सही कर लीजिएगा। भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ? जी हाँ, भारत की बात करेंगे। भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम जो है कब लागू हुआ है, आप सभी परिचित हैं। हम बात करेंगे जब भी उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की बात करते हैं आपका वर्ष उन्नीस सौ छियासी नाम सर्वोपरि आता है। ठीक है, और अगर दिन भी पूछा जाता है तो वो बात करेंगे हम चौबीस दिसंबर। ठीक है, चौबीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासी को तत्कालीन प्रधानमंत्री, सॉरी चौबीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासी को तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी की पहल पर उपभोक्ता संरक्षण विधेयक संसद में पारित किया गया। राष्ट्रपति द्वारा हस्त हस्ताक्षरित होने के बाद देश भर में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम लागू हुआ और इस अधिनियम के बाद उन्नीस सौ तिरानवे व दो हज़ार दो में महत्वपूर्ण इसमें संशोधन भी किए गए। दो बार अभी संशोधन हुए हैं आपके, ठीक है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम में। कब? एक बार उन्नीस सौ तिरानवे में और एक बार दो हज़ार दो में किया गया है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम दो हज़ार उन्नीस कब से लागू <clears throat> लागू हुआ है? तो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम <coughs> जो आपका दो हज़ार उन्नीस है ये कब से लागू हुआ है, आप सभी परिचित हैं। हम बात करेंगे बीस जुलाई दो हज़ार बीस की बात करेंगे।
चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न क्या कह रहा है स्क्रीन पर है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 को 9 अगस्त 2019 को अधिसूचित किया गया था, लेकिन 20 जुलाई 2020 को यह लागू हुआ था। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 के तहत कितने रुपए की क्षतिपूर्ति के लिए मामला दर्ज कराने पर कोई शुल्क नहीं लगता? 5 लाख, 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख। चार ऑप्शन हैं, फटाफट सभी लोग बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। 10 सेकंड के लिए आपको वक्त दे दिया जाता है। चलिए समय समाप्त हुआ, अब बात करेंगे आंसर की। चलिए आपको समय भी दे दिया गया और हमने थोड़ा सा जल भी ले लिया, ठीक है। चलिए, तो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 के तहत कितने रुपए की क्षतिपूर्ति के लिए मामला दर्ज कराने का कोई शुल्क नहीं लग, शुल्क नहीं लगेगा। चार ऑप्शंस आपके स्क्रीन पर दिए गए हैं और चार में से जो हमारा सही ऑप्शन है, I hope आपने अच्छे तरीके से कमेंट किया, वह है 5 लाख। जी हाँ, पहला ऑप्शन सही कर लीजिएगा। भारत में सहकारिता का प्रारंभ कब हुआ? 1902, 1904, 1906, 1908 में। देखिए, जब भी सहकारिता का जिक्र हो एक ही सन आपको याद रखना है और आप बोलेंगे वह सन कौन है? वह सन है आपका 1904। जी हाँ, वर्ष 1904 में सहकारिता का प्रारंभ हुआ भारत में। भी ऑप्शन को सही कर लेना है। निम्नलिखित में किस समिति का संबंध सहकारिता से था? जी हाँ, समिति की बात करेंगे तो किस समिति का संबंध जो है सहकारिता से था आपका? समिति के नाम आपके स्क्रीन पर दिए गए। वह समिति है आपकी मैक लगन समिति। जी हाँ, मैक लगन समिति का संबंध आपके सहकारिता से था। 10-12 प्रश्न और बचे हुए हैं। निम्नलिखित में से किस वर्ष सहकारिता को प्रांतीय विषय बनाया गया? 16, 17, 18, 19 पर। देखिए, सहकारिता को प्रांतीय विषय जब बनाया गया वह वर्ष, वह सन जो था आपका और कोई नहीं, हम बात करेंगे 1919 में। जी हाँ, डी ऑप्शन को यहाँ पे सही कर लेना है। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वप्रथम सहकारिता के क्षेत्र में निम्न में से किस राज्य द्वारा सहकारी किसान क्रेडिट कार्ड जारी किया गया? राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा। देखिए, राजस्थान reet exam की अगर बात करते हैं तो सभी को पता है उस स्टेट का ही नाम आएगा, जिक्र होगा। राजस्थान की बात करेंगे।
अगला प्रश्न, निम्न में से सहकारी बैंक जो राजस्थान के प्रत्येक जिले में स्थित है। जी हाँ, ऐसा सहकारी बैंक जो राजस्थान के प्रत्येक जिले में स्थित है। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, प्राथमिक सहकारी बैंक, राज्य सहकारी बैंक या केंद्र सहकारी बैंक। जी हाँ, सभी कमेंट कीजिएगा प्रत्येक भाई बहन शिक्षक बंधु। जी हाँ, सहकारी बैंक की बात करेंगे। सहकारी बैंक जो राजस्थान के प्रत्येक जिले पर स्थित है उसका केवल नाम आपको बताना है और वह आपका नाम केंद्रीय सहकारी बैंक। डी ऑप्शन को सही कर लेना है। सहकारिता की प्रथम पाठशाला किसे माना गया है? परिवार को, गांव को, जिला को, राज्य को। देखिए, सहकारिता के जो सहकारिता की प्रथम पाठशाला माना जाता है वह साथियों परिवार को ही माना जाता है। जी हाँ, परिवार फैमिली को ही माना जाता है सहकारिता की प्रथम पाठशाला। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। राजस्थान में सहकारी ढांचे का स्वरूप क्या है? त्रिस्तरीय है, एक स्तरीय है, द्विस्तरीय है या चार स्तरीय है? तो राजस्थान राज्य में सहकारी ढांचे का जो स्वरूप कहलाता है वह आपका कहलाता है, सभी लोग बताइए, त्रिस्तरीय कहलाता है। जी हाँ, राजस्थान में सहकारी ढांचे का जो स्वरूप है वह त्रिस्तरीय के रूप में है। एंड अगला प्रश्न है, राजस्व संघ का प्रधान कार्यालय कहाँ पर स्थित है? जैसलमेर, जयपुर, बीकानेर, उदयपुर में। सभी कमेंट कीजिए फटाफट फटाफट अंदाज में सत्तर प्लस प्रश्न कंप्लीट करने जा रहे हैं। राजस्व संघ का जो प्रधान कार्यालय स्थित है साथियों वह आपके उदयपुर में स्थित है। डी ऑप्शन को सही कर लीजिएगा। अगला है, राजस्थान सहकारिता संघ के कार्य के क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सा जिला सम्मिलित नहीं है? निगेटिव नकारात्मक प्रश्न है, क्या सम्मिलित नहीं है? तो जब आपको ये पता होगा क्या क्या सम्मिलित है तो ऑलरेडी पता हो जाएगा क्या नहीं है। तो उदयपुर, कोटा, भीलवाड़ा ये तीनों जो है राजस्थान सहकारिता संघ के कार्य क्षेत्र में सम्मिलित है। लेकिन डूंगरपुर आपका ये सॉरी आपका डूंगरपुर, कोटा और भीलवाड़ा ये तीनों आपके हैं, सम्मिलित हैं। ठीक है, आपका जो उदयपुर दिया गया है, उदयपुर जो है आपके राजस्थान सहकारिता संघ के कार्य क्षेत्र में आपका सम्मिलित जिला नहीं है। क्या नहीं है? उदयपुर नहीं है। बाकी डूंगरपुर, कोटा और भीलवाड़ा ये तीनों आपके सम्मिलित हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, केशोरायपाटन में सहकारी क्षेत्र में किसकी मिलें हैं? दाल की, काटन एवं दाल की, तेल की, चावल एवं चीनी की। तो केशोरायपाटन सहकारी क्षेत्र के अंतर्गत जो मिलें के हैं आपकी, वह आपकी काटन एवं दाल की मिलें हैं। बी ऑप्शन को सही कर लेना है।
अगला है राजस्थान राज्य सहकारी क्रय विक्रय संघ राजफैड का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? जोधपुर, जयपुर, उदयपुर, बीकानेर। जी हाँ साथी, सभी लोग कमेंट करेंगे, सभी शिक्षक बंधु मेरे, मेरे प्यारे भाई बहन, ब्रदर्स सिस्टर्स, जी हाँ टीचर्स, फैमिली, सभी कमेंट कीजिएगा। आप सभी इस परिवार के हिस्सा हैं, गर्व करिए, हम गर्व करते हैं, हम सभी इस परिवार का हिस्सा हैं, टीटी फैमिली का हिस्सा है। शिक्षा ही प्रकाश है। जी हाँ, राजस्थान राज्य सहकारी क्रय विक्रय संघ राजफीड फैड का जो मुख्यालय स्थित है वह साथियों आपके जयपुर पर स्थित है। ठीक है, अगला है राजस्थान राज्य सहकारी उपभोक्ता संघ लिमिटेड का गठन किस वर्ष किया गया? बासठ में, चौंसठ में, सड़सठ में, सत्तर में। तो राजस्थान राज्य सहकारी उपभोक्ता संघ लिमिटेड का जो गठन किया गया था किस वर्ष किया गया था? वह आपके उन्नीस सौ सड़सठ में। ये ध्यान दीजिएगा, उन्नीस सौ सड़सठ में राजस्थान राज्य सहकारी उपभोक्ता संघ लिमिटेड का गठन किया गया था। बस दो तीन प्रश्न और हैं वन ले। आवास सहकारिता के अंतर्गत बेबी ब्लैंकेट योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई? जी हाँ, आवास के सहकारिता के अंतर्गत बेबी ब्लैंकेट एक योजना है आपकी, आप सभी परिचित होंगे। तो ये जो योजना है कब प्रारंभ की गई है? पंचानवे में, छियानवे में, संतानवे में, अंठानवे में। हो सकता है किसी का आपका डेट ऑफ बर्थ हो सकता है। ठीक है, तो राइट ऑप्शन उन्नीस सौ अंठानवे की बात करेंगे। आवास सहकारिता के अंतर्गत बेबी ब्लैंकेट योजना आपके उन्नीस सौ अंठानवे में प्रारंभ की गई थी। अगला है अपना बचत घर योजना वर्ष 2001 में राजस्थान के किस जिले से प्रारंभ की गई थी? जी हाँ, अपना बजट घर, अपना बजट घर योजना वर्ष 2001 में राजस्थान के किस जिले से जो है प्रारंभ की गई थी? शुरुआत जो है किस जिले से की गई थी? वह आपका जालौर जिला है। ठीक है, सी ऑप्शन को सही कर लेना। अगला प्रश्न है राजस्थान सहकारी शिक्षा एवं प्रबंध संस्थान का मुख्यालय कहाँ पर है? जोधपुर, उदयपुर, अजमेर या जयपुर की बात करेंगे। तो राजस्थान सहकारी शिक्षा एवं प्रबंध संस्थान का मुख्यालय कहाँ पर है, ये आपको कमेंट करके बताना है। और इसका हम सभी के लिए आज के लिए मॉक क्वेश्चन पर रख रहे हैं, आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। और एक क्लास जो आपका, ठीक है, व्यवसाय बिजनेस का जो क्लास था, पूरा चैप्टर आपके इसको हमने कंप्लीट कर लिया। और कल हम नेक्स्ट चैप्टर लेकर आएंगे आप सभी शिक्षक बंधुओं के लिए। और ये चैप्टर के क्लास या क्वेश्चन आपको कैसे लगे नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइए। मैं आपके साथ jaiswal sir आपकी अगली क्लास, अगले लेक्चर, अगले लेसन्स पर मिलते हैं। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।